गुड मॉर्निंग बच्चों, हम लोग Geography कवर कर रहे हैं और Geography में हम लोग आज चैप्टर देखेंगे बच्चों, भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएं, ठीक है, जो कि आपको पीछे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। आज इसको मैंने पीपीटी के माध्यम से पढ़ाने का सोचा, ठीक है, कि पीपीटी के माध्यम से पढ़ाया जाए। चूँकि बच्चों रीज़न ये रहा पीपीटी के माध्यम से इसको पढ़ाने का कि यहाँ पे डेटा बहुत है बच्चों, समझ रहे हो ना, डेटा बहुत ज़्यादा है और आप देखोगे इस चीज़ को, यहाँ पे हाथ ऐसे ऊपर करके लिखना लंबे समय तक, ठीक है, वो प्रॉब्लम देता है। प्लस जो है आप खुद जब वीडियो देखते होगे और मैं लिखता हूँगा तो आप लोग खुद भी हो सकता हो उसको फॉरवर्ड भी आगे जो है उसका उसकी स्पीड तेज करते होगे, होगे या फिर उसका उसको आगे बढ़ा देते होगे, ठीक है, फॉरवर्ड कर देते होगे। तो ये चीज़ें होती हैं। तो ये सारी समस्याएं ना आए, ना मुझे कोई प्रॉब्लम हो ना आपको हो, ठीक है। इस वजह से मैंने पीपीटी के माध्यम से इसको पढ़ाने के बारे में सोचा, ठीक है। और दो चैप्टर आज हम देखेंगे और वो दोनों चैप्टर जो होगा पीपीटी के माध्यम से ही होगा, ठीक है बच्चों। और इसके बाद से जब हम हिस्ट्री शुरू करेंगे, ठीक है, और हिस्ट्री में हम लोग विशेष रूप से जब देखा जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हम लोग पीपीटी डाल के ही पढ़ा जाएगा, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो स्थान है, प्लेस हैं, ठीक है, वहाँ से कौन-कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, ठीक। तो अब ये डेटा है, अब उन सारे डेटाओं को लिखते जाना, लिखते जाना, लिखते जाना, तो काफ़ी बच्चों वो आपको भी बोर करेगा और जो मुझे प्रॉब्लम होगी लिखने में वो होगी ही। तो यहाँ बच्चों ऐसा नहीं है कि मुझे मेहनत करने में परेशानी है या कुछ भी, आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिएगा। बस कहना ये है कि जब मेरे पास सुविधाएं हैं तो हम उन सुविधाओं का उपयोग अपने और आपके फ़ायदे के लिए क्यों ना करें, ठीक है, बस यही बात है बच्चों। तो इसलिए हमने आज पहली बार आप लोग को पीपीटी के माध्यम से पढ़ाने का, ठीक है, प्रयास किया है या प्रयास मैं करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सारे डेटा यहाँ पे बच्चों लिखे हुए हैं और इनको मैं आपको समझाते जाऊँगा क्या-क्या बिंदुओं को आपको ध्यान में रखना है। और ये जो डेटा है एकदम हूबहू बच्चों, ये आपको पीडीएफ जो होगा ना उसमें एकदम हूबहू ऐसे आपको मिलेगा, ठीक है। पीडीएफ में आपको एकदम हूबहू ऐसे मिलेगा, यानी कि आप अगर इसका स्क्रीनशॉट ले ले तो आपको पीडीएफ की कोई ज़रूरत यहाँ पे नहीं होगी, ठीक। और ये लेवल जो इसका है, ये लेवल भी काफ़ी इसका थोड़ा जो है हायर होगा, ठीक। और मैं उसमें आपको बताऊंगा कि आप कितने लेवल तक चीज़ों को कवर करना, समझाऊंगा हर चीज़ों को, मगर लेवल कितने रखने हैं ये बात मैं आपको क्लियर करूंगा, ठीक है। तो हम लोग अपने चैप्टर की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएं, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, ठीक है। तो मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जो है इसको देखते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, भारत की बहुउद्देशीय, ठीक है, योजनाएं, ठीक। तो भारत की बहुउद्देशीय, यहाँ पे बच्चों देखो, यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है, शब्द मिला है हम लोगों को बहुउद्देशीय, ठीक है, वर्ड मिला है हम लोगों को बहुउद्देशीय। तो बहुउद्देशीय का मतलब क्या होता है? मल्टीपर्पज। मल्टीपर्पज का मतलब यहाँ क्या होता है बच्चों, कि मतलब जिससे बहुत सारे उद्देश्यों की प्राप्ति की जा सके, ठीक है। तो बहुत सारे उद्देश्यों की प्राप्ति करना क्या है, बहुउद्देशीय शब्द को जो है इंगित करता है। तो अब ऐसे क्या इसमें इस प्रोग्राम में है जिससे बहुत से उद्देश्य हमें प्राप्त होंगे, ठीक है। तो हम उन बातों को अब यहाँ पे देखते हैं। तो बहुउद्देशीय परियोजनाएं यानी कि एक परियोजना हम ऐसा स्थापित करेंगे जिससे बहुत से उद्देश्यों की हम पूर्ति कर सकते हैं। तो एक परियोजना स्थापित करके, एक योजना ला के हम कैसे बहुत से उद्देश्यों को प्राप्त कर सकते हैं, उसको यहाँ बच्चों समझने का प्रयास करें, ठीक है। तो लिखा है बहुउद्देशीय परियोजनाओं को, ठीक है बच्चों, यहाँ लिखा है बहुउद्देशीय परियोजनाओं को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत का मंदिर कहा, ठीक है। तो भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएं जो हैं इनको क्या बोला जाता है? आधुनिक भारत का मंदिर। किसने बोला? जवाहरलाल नेहरू ने। यहाँ पे आपके लिए अब क्वेश्चन बन गया कि भारत के बहुउद्देशीय परियोजनाओं को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा? आपको ऑप्शन दे देगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ऐसे आपको चार ऑप्शन देंगे। आपका आंसर इसमें क्या होने जा रहा है बच्चों? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो इन्होंने आधुनिक भारत का मंदिर कहा है, ठीक है, किसको? बहुउद्देशीय परियोजनाओं को। तो ये एक बात आपको यहाँ पे क्लियर हो गई, ठीक है, कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर कहते हैं। बात क्लियर, ठीक। बहुउद्देशीय परियोजनाओं का उद्देश्य, अब यह बच्चों देखना, सिंचाई का प्रबंध, जल विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, पेयजल की आपूर्ति, ठीक है। यहाँ बच्चों लिख देते हैं पेय जल की, पेयजल की आपूर्ति, ठीक है, पेयजल की आपूर्ति। तो यहाँ पे इसको कर देंगे पेय, ठीक है। तो पेयजल की आपूर्ति प्लस क्या है, नौकायन प्रतियोगिताएं, यानी कि नाव की प्रतियोगिताएं और मत्स्य, ठीक ना, मत्स्य पालन, मछली पालन, ठीक है। तो अब बच्चों देखो, एक परियोजना स्थापित करेंगे। अब परियोजना कैसे स्थापित होगी बच्चों, देखो जो नदियां होती हैं, ठीक है, तो नदियों को, नदियों का पानी रोक के उस पर बांध बना के, ठीक है ना, डैम बनाया जाता है और डैम बना के वहां से क्या होंगी, निकाली जाएंगी नहरें, ठीक है। तो अगर नहरें निकाली गई तो नहरें जब निकाली जाएंगी तो उससे क्या होगा, नहरों से बच्चों खेतों की सिंचाई होगी। तो आप देखते होंगे गांव वाँव में कि बहुत बड़ी बड़ी नहर जो है गई रहती है, ठीक है, बहुत बड़ी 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 नहरें गई होती हैं और उन नहरों से, उन नहरों से गांव के लोग क्या करते हैं, ठीक है, गांव के लोग अंदर पाइप डाल के, ठीक है, अंदर पाइप डाल के उस नहर में इधर अपने खेतों की तरफ पानी को, ठीक है बच्चों, क्या करते हैं, डाल देते हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है, खेतों की सिंचाई हो जाती है, ठीक है। तो ये खेत की सिंचाई जो है उसके उद्देश्य की पूर्ति कर दिया, ठीक है। तो देखो एक पूर्ति यहाँ पे हो गई। दूसरा, जल विद्युत उत्पादन, नदियों पे बड़े बड़े डैम बना के, ठीक है, जल विद्युत उत्पादन किया जाता है, यानी बिजली का निर्माण भी किया जाता है, ठीक है, दो उद्देश्य की पूर्ति, ठीक है। यही जो नदियों के पानी है इनको रोक के, ठीक है, पीने योग्य, ठीक है, जल का निर्माण किया जाता है, ठीक है, फिल्ट्रेशन सिस्टम से, ठीक। तो ये पेयजल की आपूर्ति पूरा कर रहा है। प्लस जो है ये जो डैम बनाए जाते हैं, नदियों को जो रोका जाता है, ठीक है, उसमें नाव की बहुत बड़ी बड़ी और अच्छी प्रतियोगिताएं चलती हैं बच्चों, ठीक है। तो नौकायन प्रतियोगिताएं जो हैं उसकी भी पूर्ति होती हैं। प्लस जो है ये मत्स्य पालन, ठीक ना, यानी कि मछली पालन जो है इसकी भी पूर्ति होती है, ठीक है, मछली पालन इसकी भी पूर्ति। तो इस तरह से अगर आप देखो तो कई उद्देश्यों की देखो यहाँ पे बच्चों पूर्ति हो गई, ठीक है। तो कई उद्देश्यों की पूर्ति हो गई, तो इसी को हमने क्या कहा, इसी को हमने कहा बहुउद्देशीय परियोजनाएं, ठीक है। बात समझ में आई, क्लियर। इसी को हमने क्या कहा, बहुउद्देशीय परियोजनाएं, ठीक। अच्छा, बहुउद्देशीय परियोजना। अब इन परियोजनाओं में सबसे पहला परियोजना अगर हम देखें तो दामोदर घाटी परियोजना, ठीक है, दामोदर घाटी परियोजना। अब ये बच्चों दामोदर घाटी परियोजना ये क्या है, समझते हैं इसको, ठीक है। देखो दामोदर नदी जो है, ठीक है, दामोदर नदी, इसी नदी पर, ठीक है, इसी नदी पर बनाया गया बांध, ठीक, और बांध बना के इसके नदी के जल को रोक दिया गया और रोकने के बाद विभिन्न उद्देश्यों की पूर्ति इसमें की जाने लगी। तो ये जो दामोदर नदी घाटी परियोजना है, ठीक ना, इस बहुउद्देशीय परियोजना को बच्चों एक और नाम हम देते हैं नदी घाटी परियोजना, ठीक है। तो दामोदर नदी घाटी परियोजना जो है, अब ये किस मॉडल पर आधारित है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका में ऐसे ही, ऐसे ही प्रोजेक्ट तैयार हुआ, परियोजना तैयार हुआ, एक परियोजना वहाँ पे थी टेनेसी घाटी परियोजना, ठीक है, यहाँ पे पीपीटी में होगा जरूर, ठीक है, टेनेसी, हाँ ठीक है बच्चों, यहाँ पे यहाँ पे देखते हैं, टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ पे करेक्ट कर दूंगा। टेनेसी नदी नदी घाटी परियोजना, टेनेसी नदी घाटी परियोजना, ये बच्चों टेनेसी नदी घाटी परियोजना ये यूएसए जो है संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका, इसके मॉडल पर आधारित है। यानी कि हमने दामोदर नदी घाटी परियोजना जो शुरू किया ये किस मॉडल पे आधारित है? संयुक्त राज्य अमेरिका के टेनेसी नदी घाटी, यानी कि टेनेसी नदी पे जो परियोजना बनाई गई, हमने उसको देख के अपने यहाँ एक परियोजना का निर्माण किया जिसको हमने क्या कहा? दामोदर घाटी परियोजना, ठीक है, दामोदर घाटी परियोजना। तो लिखा है इसमें एक विशेष बात क्या, यह स्वतंत्र भारत का, ठीक है, स्वतंत्र भारत का पहला बहुउद्देशीय क्या है बच्चों? परियोजना है। यह स्वतंत्र भारत का क्या है? बहुउद्देशीय परियोजना है, पहला परियोजना जिसमें दामोदर और उसकी सहायक नदियों पर, ठीक है, दामोदर और उसकी सहायक नदियों पर बांध बनाकर, ठीक है, बांध बनाकर इसका निर्माण किया गया है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए दामोदर घाट, दामोदर नदी घाटी परियोजना किस नदी पर स्थापित है, आंसर क्या होगा? दामोदर नदी, ठीक, और उसकी सहायक नदी, ठीक है। तो मेन बात आपको क्या ध्यान रखना है, मेन बात आपको ध्यान रखना है किस नदी पर है, दामोदर नदी पे, ठीक है। आगे बढ़े जरा, तो अब ये जो नदी घाटी परियोजना है, अब इससे कई उद्देश्यों की पूर्ति की जाएगी। तो जब कई उद्देश्यों की पूर्ति की जाएगी तो इन उद्देश्यों में, ठीक है बच्चों, इन उद्देश्यों में, ठीक है, इस इन उद्देश्यों से कौन कौन राज्य, ठीक है, लाभ प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो अब हम अगर देखें तो लिखा है इस परियोजना का विस्तार झारखंड और पश्चिम बंगाल, झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्य में है। यानी कि अगर पूछा जाए कि कौन कौन से राज्य लाभ प्राप्त करते हैं इससे, तो झारखंड राज्य प्राप्त करता है लाभ और पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब इसकी शुरुआत कब हुई, ये परियोजना कब स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ लिखा है बच्चों सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक ना, सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को इस परियोजना की शुरुआत की गई थी, ठीक है, की गई थी। प्लस मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया जल विद्युत उत्पादन। अब जल विद्युत उत्पादन जो है इसको समझने की आवश्यकता है। तो जल विद्युत उत्पादन हो रहा है, ठीक, तापगृह स्थापित हो रहे हैं। तो अब जैसे यहाँ पर प्रमुख तापगृह स्थापित है, जैसे बोकारो, दुर्गापुर और चंद्रपुरा, चंद्रपुरा, ठीक है। तो अब इस ये जो विद्युत के लिए यहाँ पे स्थापित किया है तापगृह, तो क्या इस तापगृह से केवल पश्चिम बंगाल राज्य लाभ प्राप्त करेगा? नहीं, झारखंड भी प्राप्त करेगा। मतलब क्या है बच्चों कि यहाँ अगर बिजली का निर्माण हो रहा है तो इस बिजली का लाभ हमको वेस्ट बंगाल के अलावा झारखंड राज्य को भी क्या होगा, देना होगा। ठीक है, तो इसी को हमने कहा बच्चों कि इस परियोजना का विस्तार झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्य में है। तो अब हम बात करें कि कौन-कौन सी ऐसी काम की बातें हैं जिसको आपको बच्चों यहाँ ध्यान में रखना है। ठीक है, तो अब कौन-कौन सी काम की बातें हैं इसको देख लेते हैं। ठीक है, तो अब बच्चों यहाँ देखो, तो आपको सबसे पहले यहाँ मैं बताऊँ क्या-क्या पॉइंट ध्यान रखना है। ठीक है, चलो अब देखो, सबसे पहला बहुउद्देशीय परियोजनाओं को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत का मंदिर कहा। एक पॉइंट तो ये आपका हो गया, आधुनिक भारत का मंदिर कहा। ठीक, अब दूसरी बात करें बच्चों यहाँ पे दूसरे पॉइंट की, तो बहुउद्देशीय परियोजना को उद्देश्य आपसे पूछने नहीं जा रहा है। ठीक है, भारत की पहली, ठीक है, स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन है? दामोदर नदी घाटी परियोजना। तो ये क्या है? स्वतंत्र भारत की, स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना। दूसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है। ठीक, इसके बाद से किसके ये नकल पे आधारित है? तो ये नकल पे आधारित है बच्चों टेनेसी, यहाँ थोड़ा टाइपिंग का मिस्टेक है बच्चों, टेनेसी नदी, नदी घाटी। ठीक है, तो टेनेसी नदी घाटी जो है इस <clears throat> इस पे ये क्या है बच्चों, आधारित है। ठीक है, मुझे लग रहा है मैंने पेन का कलर जो है गलत ले रखा है। ठीक है, टेनेसी नदी घाटी। ठीक है, तो ये बच्चों क्लियर आधारित है। अब इस परियोजना से लाभ कौन-कौन प्राप्त कर रहा है? झारखंड और पश्चिम बंगाल। और ये स्थापित कब हुआ था? 7 जुलाई 1948 को। ठीक है, अब इसमें तापगृह, बोकारो, दुर्गापुर, चंद्रपुरा, ये आपको बच्चों पढ़ना नहीं है। ठीक है, तो आप कितने पॉइंट्स को देख लिए यहाँ पे, फर्स्ट पॉइंट यहाँ हो गया, सेकंड यहाँ, और थर्ड ये टेनेसी नदी घाटी परियोजना पे आधारित है, इसके नकल पे आधारित है। और इसका टाइमिंग कब है? इसका टाइमिंग बच्चों 7 जुलाई 1948। ठीक है, ये 4 पॉइंट्स जो हैं ये आपको बच्चों दामोदर नदी घाटी परियोजना और यहाँ इस हेडिंग से आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलो तो।
एक मिनट बच्चों, मैं इसको सही करता हूँ जरा। ठीक है बच्चों, तो पीपीटी के माध्यम से यहाँ बच्चों देख रहे होगे कि स्क्रीन भी चेंज हो चुकी है, ठीक है, स्क्रीन चेंज हो चुकी है। और स्टार्टिंग में जब मैं क्लास ले रहा था तो आप उस समय भी देखे होगे कि थोड़ा सा नॉलेज इसका कम होने की वजह से शुरू में मुझे दिक्कत आई थी। बहरहाल अब कोई दिक्कत नहीं, हाँ बट ये है कि ये एक नया जो है कि मॉडल यहाँ पे दिख रहा है, तो इसलिए मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम हुई, ठीक है, मैंने इसको ठीक कर लिया है, ठीक है। तो टेनेसी नदी घाटी परियोजना, तो ये आपको तीन बात बच्चों यहाँ पे ध्यान में, चार बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक। अब आगे बढ़ें, नेक्स्ट देखिए भाखड़ा नांगल परियोजना, ठीक है, भाखड़ा नांगल परियोजना, ठीक। तो भाखड़ा नांगल परियोजना, अब इसमें बच्चों देखें, ये देखो इसका इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चों, ये सतलज नदी पर, ठीक है, ये कहाँ है बच्चों, ये है सतलज नदी पर। सतलज नदी पर स्थित देश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है, सतलज नदी पर स्थित देश की सबसे बड़ी। अब इंपॉर्टेंट बात क्या हो गई, ये देश की सबसे बड़ी, ठीक है, सबसे बड़ी। तो इस हेडिंग में आपको पहला क्वेश्चन ये ध्यान रखना है, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना है किस पे, दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट सतलज नदी पर है, ठीक है। अब लिखा है इस पर विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध बनाया गया है, ठीक है। तो विश्व का सबसे ऊंचा जो गुरुत्वीय बांध है उसका निर्माण कहाँ किया गया है, उसका निर्माण किया गया है बच्चों इसी भाखड़ा नांगल परियोजना पे, ठीक है। और इस परियोजना से कौन-कौन से राज्य लाभ प्राप्त कर रहे हैं, तो दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ठीक है, और राजस्थान लाभ प्राप्त करते हैं। हिम, अब बात करें ये परियोजना मुख्य रूप से, ठीक ना बच्चों, बात आएगी कि ये परियोजना मुख्य रूप से कहाँ स्थित है, ठीक है। तो मुख्य रूप से ये स्थित है कहाँ, हिमाचल प्रदेश में। तो अब बच्चों देखो क्या बात ध्यान रखना, पहला ये पॉइंट सबसे बड़ी, दूसरा सतलज नदी पर है, ठीक। तीसरा पॉइंट ध्यान रखना कि ये किस राज्य में स्थित है। लाभ तो यहाँ सब ये दिल्ली, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान प्राप्त कर रहे हैं, मगर वास्तव में ये परियोजना है कहाँ, किस पे ज्यादा ये है, ठीक है। तो यहाँ हमारा हो गया आंसर हिमाचल प्रदेश, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। ये आप तीन पॉइंट ध्यान रखोगे, ठीक है। अब ये जो बांध है, इसी बांध के ठीक पीछे मानव निर्मित।
मानव निर्मित झील जिसका नाम क्या है, गोविंद सागर, ठीक है, गोविंद सागर झील, ठीक है, गोविंद सागर झील स्थित है, ठीक है, गोविंद सागर झील स्थित है, ठीक। अच्छा, यहाँ देखो मैंने बता रहा था आपको, यहाँ पे नीचे ऑलरेडी लिखा हुआ है, यह परियोजना मुख्यतः कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में स्थित, ठीक है। तो आपको बस ये बच्चों तीन पॉइंट ये और इसके पीछे मानव निर्मित झील गोविंद बल्लभ पंत सागर, जो कि मैंने आपको कल कल झील का चैप्टर जो पढ़ाया था उस चैप्टर में बच्चों मैंने आपको इसका चर्चा किया हुआ है, ठीक ना। आप देखेंगे वीडियो, ठीक है, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ मैंने इसकी चर्चा की हुई है, ठीक है। तो ये आपका एक पॉइंट अगर आप इसको जोड़ लेते हैं तो फिर यहाँ भी आपको मिल गए कितने क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, ठीक है। तो अभी तक बच्चों आपने चार चार आठ क्वेश्चन को देख लिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब देखिए हीराकुंड, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा लगा देंगे ऐसे बिंदी, हीराकुंड परियोजना। अब ये कहाँ है, उड़ीसा, ठीक है। तो पहला पॉइंट इसमें आपको क्या देखने को मिला, ये परियोजना कहाँ पे स्थित है, ये परियोजना स्थित है उड़ीसा में, ठीक, उड़ीसा में। किस नदी पे है, महानदी पर, ठीक ना। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखना है, किस नदी पर है बच्चों, महानदी पर है, ठीक है। अब इस परियोजना से उड़ीसा, बिहार, झारखंड, ठीक है, राज्य लाभ प्राप्त करते हैं। यानी कि ये जो परियोजना परियोजना उड़ीसा में बना हुआ है, इस परियोजना से, ठीक है, इस परियोजना से लाभ कौन कौन प्राप्त कर लिया, उड़ीसा, बिहार और झारखंड, ठीक है। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट बात है वो देखो बच्चों, दूसरा और तीसरा बात क्या, हीराकुंड बांध विश्व का सबसे लंबा बांध है। बात समझ रहे हो ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, very very important point. Hirakud बांध विश्व का सबसे लंबा बांध है और जिसकी, ठीक है, लंबाई कितनी है, 4801 किलोमीटर। तो ये आपका हो गया थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो हीराकुंड परियोजना, ठीक। टिहरी बांध परियोजना, टिहरी बांध परियोजना। अब इस बांध का निर्माण भागीरथी और भीलांगना नदी के संगम पर किया गया है, ठीक है। तो भागीरथी नदी जो है, ठीक है, और भीलांगना भीलांगना नदी, ठीक है, भीलांगना नदी उसके संगम पर किया गया है, ठीक। तो भागीरथी और भीलांगना, ठीक है, भीलांगना जब निकलेंगी तो जैसे भागीरथी निकला यहाँ से और इधर से भीलांगना नदी आ रही है, ये भागीरथी यहाँ से आएगा, ठीक है, और भीलांगना आके ये दोनों यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इसी को कह रहा है कि यह बांध, इस बांध का निर्माण भागीरथी और भीलांगना नदी के संगम पर। तो दो नदियां जब आके जहाँ पे मिलती हैं तो इस मिलन बिंदु को हम कहते हैं संगम, ठीक ना। तो संगम पर किया गया है। अच्छा ठीक है। टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है। बच्चों फंसना मत, यहाँ पे ध्यान रखना, फंसना मत, ठीक है। क्या सबसे देखो यहाँ बच्चों बच्चों सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध, ठीक ना, सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध। अब यहाँ शब्द क्या यूज है बच्चों, गुरुत्वीय। और यहाँ देखो जरा, यहाँ देखो भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्व यहाँ पे, ठीक ना, ये वर्ड यूज नहीं हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। तो भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन है, टिहरी बांध परियोजना, ठीक है, टिहरी बांध परियोजना। तो एक क्वेश्चन आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन आपको बच्चों ध्यान रखना है, भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ठीक है, सबसे ऊंचा बांध है, ठीक, जो उत्तराखंड में स्थित है। अब पूछा तीसरा पॉइंट, ये परियोजना कहाँ स्थित है, तो ये परियोजना कहाँ स्थित है बच्चों, उत्तराखंड में, ठीक ना, उत्तराखंड में स्थित है। इस <clears throat> बांध के पीछे निर्मित जलाशय को स्वामी राम तीर्थ सागर नाम दिया गया है। आपको ये बात बच्चों यहाँ पे, ठीक है, ये बात आपको आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद नहीं रखना है, ठीक है, नहीं रखना है। मैंने कहा जो आपको नहीं याद रखना है, ठीक है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको नहीं देखेंगे। हालांकि जितना मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपका पेट का अगर आप एग्जाम देते हैं, ठीक है, पेट का एग्जाम देते हैं, वीडियो लेखपाल, ठीक है, इस टाइप के एग्जाम देते हैं, ग्रुप डी वगैरह, तो आपका जितना मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ उससे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। इस परियोजना से दिल्ली, उत्तर प्रदेश तथा उत्तराखंड राज्य लाभ प्राप्त करते हैं। आपको ये बात भी ध्यान में नहीं रखना है, ठीक है। तो यानी कि आपको टिहरी बांध परियोजना किस नदी पे है, भागीरथी और हिलांगना नदी के संगम पर। किस राज्य में स्थित है, उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है, उत्तराखंड में स्थित है। केवल इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है बस, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, नर्मदा घाटी परियोजना, ठीक है। अब नर्मदा नदी घाटी परियोजना, ठीक है, अब इस पे अगर देखें <clears throat> Narmada नदी घाटी परियोजना, अब अगर इसको देखें बच्चों तो नर्मदा नदी घाटी परियोजना, ठीक, ये कहाँ पे है, नर्मदा नदी पर है, ठीक है। और नर्मदा नदी हम लोगों को बच्चों मालूम है कहाँ पे है, गुजरात में, ठीक ना, गुजरात में, जो कि यहाँ पे आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, गुजरात में, ठीक। सर यहाँ पे सरोवर बांध लिखा है बच्चों, यहाँ पे ध्यान रखना होगा क्या, सरदार सरोवर, ठीक ना, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। सरदार सरोवर बांध कहाँ बनाया गया है, इसी नर्मदा नदी पर। और राज्य कौन कौन से लाभ प्राप्त करेंगे, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र तथा राजस्थान, ठीक है। यानी कि अभी आपको क्या देखना है, नर्मदा नदी घाटी परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो ये नर्मदा पे। राज्य कौन सा है, तो राज्य बच्चों गुजरात। दो पॉइंट हो गए। तीसरा, ये परियोजना जो बन रहा था इसके विरोध में 1959 में नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन शुरू किया गया, जिसमें मुख्यतः तीन लोग शामिल थे, एक अरुंधति राय, दूसरा मेघा पाटकर और तीसरा बाबा आमटे। अब ये बच्चों देखो, ये पूरा पॉइंट पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक ना, ये पूरा पॉइंट सन 1959, ठीक है, 1959। अब इस नदी को बचाने के लिए आंदोलन शुरू किया गया, नर्मदा बांध बचाओ आंदोलन, ठीक है। किन लोगों ने शुरू किया? अरुंधति राय, मेघा पाटकर और बाबा आमटे, तीनों लोग के नाम पूछे जाते हैं, ठीक। इसमें एक नाम ऐसा दे देगा, ठीक, पूछेगा कि नर्मदा बचाओ आंदोलन से निम्नलिखित में कौन संबंधित नहीं है, ठीक ना, नहीं है, तो तीन तो ये हैं, चौथा कोई भी नाम इसमें सम्मिलित कर सकता है, ठीक है। ये बात आपको बच्चों ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो अब दिमाग में आ रहा होगा सर नर्मदा बांध बचाओ आंदोलन, इसमें ऐसा क्या होने वाला था? बच्चों देखो, जब भी कोई प्रोजेक्ट बनता है, ठीक ना, विशेष रूप से इस टाइप के प्रोजेक्ट जो बनते हैं, इनसे बच्चों होता क्या है कि बड़े पैमाने पे इससे नुकसान की संभावनाएं जो हैं वो बनी रहती हैं, ठीक है। एक तो नदियां नदियां जो नदियां जो हैं इसके जल को क्या किया जाता है बच्चों, रोक लिया जाता है, रोक लिया जाता है, और काफ़ी दूर तक की नदी को रोक लिया जाता है। और इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जो जंगल वगैरह हैं उनको भी काट देते हैं, ठीक ना, उनको भी काट देते हैं। जो वहाँ की आबादी है उस आबादी को वहाँ से हटा दिया जाता है, ठीक है, आबादी को हटा दिया जाता है। और जब ये परियोजना चलेगी और बांध पे पानी भाई डैम बना के जलस्तर क्या करेंगे, जल जो है उसको ये रोके रहेंगे, तो इससे बच्चों अगर गलती से भी ये बांध टूटा तो उस एरिए के जो गांव हैं पूरे के पूरे जलमग्न हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। आप यूट्यूब पे, ठीक है, इन बांध को सर्च करना और इनकी स्थिति देखना, देख के डर लगेगा कि वास्तव में अगर ये टूट जाए तो क्या होगा, ठीक है। तो इसलिए स्थानीय स्तर पर, ठीक है, स्थानीय स्तर पर इसका बच्चों होता है विरोध, ठीक है, विरोध। तो ये इतनी बात आपको बच्चों ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। चलो अब आप आपको यहाँ बच्चों देखो, परियोजना, नदी और लाभ प्राप्त करने वाले राज्य, ठीक है, लाभ प्राप्त करने वाले राज्य, जिस <clears throat> जिसमें आप बच्चों कौन कौन से कौन कौन से परियोजना को जरूर याद करना। सबसे बड़ी पहली बात बगलीहार परियोजना, ठीक ना, किस नदी पर है?
चेनाब नदी पर, ठीक है, चेनाब नदी पर। और इससे लाभ कौन कौन राज्य प्राप्त करता है? ठीक है, लाभ प्राप्त करने वाला राज्य कौन? जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। फिर सेकंड उरी परियोजना, ये कहाँ पे है? झेलम नदी पे, और राज्य कौन हो गया? जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट देखना रानी लक्ष्मीबाई, ठीक ना, रानी लक्ष्मीबाई परियोजना, ठीक है, किस नदी पर? बेतवा, और राज्य कौन? उत्तर प्रदेश, ठीक ना। तो हम लोग का जो प्रदेश है वो लाभ प्राप्त कर रहा है इस परियोजना से। तो ये यूपी स्पेशल से भी बच्चों क्वेश्चन बन गया, ठीक है, यूपी स्पेशल से भी ये क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखें शरावती परियोजना, ठीक है, शरावती परियोजना तो कहाँ है? शरावती नदी में। शरावती नदी में कहाँ? कर्नाटक। शरावती नदी कहाँ? कर्नाटक, ठीक ना। तो इससे देखो कर्नाटक में परियोजना स्थित है, मगर लाभ कौन कौन प्राप्त कर रहा है? गोवा और तमिलनाडु, ठीक ना, गोवा और तमिलनाडु भी लाभ प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है। और दुलहस्ती परियोजना चेनाब नदी पे जम्मू कश्मीर, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, इन पांच परियोजनाओं को बच्चों आपको क्या करना होगा? याद रखना होगा, ठीक है। तो आपका ये चैप्टर जो था बच्चों ये क्लियर होता है, ठीक है, क्लियर होता है। और हम लोग अब फिर प्रवेश करेंगे नए चैप्टर में। आपको स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो स्क्रीनशॉट हो गया होगा। अच्छा, अब बच्चों देखें हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में भारत की विभिन्न जनजातियां, ठीक है, चैप्टर का नाम भारत की विभिन्न जनजातियां, ठीक। जनजातियों को हम लोग बच्चों क्या बोलते हैं? शेड्यूल्ड ट्राइब्स। जैसे आपने सुना होगा एस सी एस टी, ठीक ना, तो ये क्या हो गया? ये शेड्यूल्ड कास्ट, ठीक ना, शेड्यूल्ड कास्ट, और ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स, शेड्यूल्ड ट्राइब्स। तो एसटी जो है ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स, इन्हीं की बात हो रही है बच्चों। हम लोगों को देखना है भारत की विभिन्न जनजातियां कौन कौन से हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स कौन कौन से हैं, ठीक है। तो ये ट्राइब्स क्या हैं, कैसे क्या, इन बातों को बच्चों हम लोग समझेंगे अभी, ठीक है, इन बातों को समझेंगे। जैसे यहाँ अगर हम लोग देखें, जनजाति लोग विभिन्न धार्मिक, भाषाई, नृजातीय समूहों से संबंध रखते हैं, ठीक, निर्जातीय। अब देखो समझना बच्चों, इनका जो इनका जो धार्मिक जो रीति रिवाज होगा, समझ रहे हो, धार्मिक जो रीति रिवाज होगा वो हम लोगों से बिल्कुल अलग होगा। और अभी मैं एक एग्जाम्पल दूंगा जिससे आप बात को समझ जाओगे। धार्मिक रीति रिवाज जो है हम लोगों से क्या होगा, अलग होगा।
भाषा, बात करें भाषा की, तो भाषा जो होगी वो भाषा भी बच्चों क्या होगी, बिल्कुल हम लोगों से अलग होगी, ठीक है, अलग होगी। और इनका कोई देखो हम लोग की तरह कोई इस विशेष जाति इन लोगों का नहीं होगा, ठीक ना, जाति इन लोगों का नहीं होगा, तो ये निर्जाति होंगे, ठीक है। तो अब इनका अलग टाइप का कल्चर होगा, संस्कृति होगी, अलग इनका रिलीजन होगा, अलग टाइप के देवी देवता को ये मानते होंगे। हम लोग जो है अपने इष्ट देव जिस ईश्वर को हम लोग पूजते हैं, ये जरूरी नहीं है कि ये लोग भी उसी ईश्वर को पूजें, ठीक है। इसमें बहुत सी ऐसी जनजातियां हैं जो प्रकृति को पूजते हैं, ठीक है, पीपल का वृक्ष, बरगद का वृक्ष, ठीक है, सूर्य देवता, ठीक है, वर्षा, इंद्र देवता, ये इन लोगों को पूजते हैं। तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं, ठीक ना, बहुत से शेड्यूल्ड ट्राइब्स होते हैं, ठीक है। ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो हैं इनको हम आदिवासी भी कहते हैं, आदिवासी, ठीक है। अब देखो इनकी जीवन शैली एवं व्यवसाय का प्रकृति से सीधा एवं घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। तो हमारा जो नेचर है, ठीक है, हमारा जो नेचर है, प्रकृति जो हमारा है, उससे क्या होगा, इनका सीधा संबंध। मतलब क्या है बच्चों, ध्यान रखना, हम लोग आज यहाँ शहरों में रह के हम लोग पढ़ा रहे हैं बोर्ड पे, ठीक है ना, अलग अलग टाइप के व्यवसाय कर रहे हैं, हम लोग के इनकम का जो है सोर्स अलग है, परंतु इन लोगों का जो इनकम है, जो इन लोग का खान पान है, वो किस पे डिपेंड करता है, वो प्रकृति पे डिपेंड करता है, ठीक है, प्रकृति पे। तो लिखा इसीलिए इसीलिए लिखा इनकी जीवन शैली एवं व्यवसाय का प्रकृति से सीधा एवं घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। जैसे जंगलों में पेड़ है तो पेड़ों पर मधुमक्खी लगे हुए हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, उन मधुमक्खियों से शहद की प्राप्ति करेंगे, शहद की प्राप्ति। विभिन्न प्रकार के जंगलों में जड़ी बूटियां पाई जाएंगी, उन जड़ी बूटियों का ये उपयोग करेंगे, ठीक है, उपयोग करेंगे। आपने देखा होगा आयुर्वेद के क्षेत्र में बहुत से, हम बाबा रामदेव को ही देख लें, तो आयुर्वेद के क्षेत्र में उन्होंने उन्होंने जो दवाओं का निर्माण किया है, तो क्या ये सारी जो जड़ी बूटियां हैं, ठीक है, बाबा रामदेव खुद जाते हैं ले आने? ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो लोग हैं, ये क्या होता है बच्चों, रियलिटी ये है कि ये लोग ये लोग उन जड़ी बूटियों को प्राप्त करके, ठीक है, और बाबा रामदेव के जो लोग होंगे उन लोगों तक, ठीक है, वो जंगलों में आते हैं, उन लोगों तक ये जड़ी बूटियाँ पहुंचाई जाती हैं इन्हीं लोगों के द्वारा। तो ये क्या है, इन लोगों का प्रकृति के साथ संबंध, और इससे इनको फ़ायदा क्या हो रहा है, फ़ायदा इनको खान पान का, जीविका का, ठीक है, व्यवसाय का, ये सारे फायदे इनको इससे होते हैं, ठीक। अब इनकी एक और विशेष बात क्या है, ये आर्थिक और सामाजिक दृष्टिकोण से बच्चों पिछड़े हुए रहेंगे, ठीक है। ये आर्थिक और सामाजिक दृष्टिकोण से कैसे होंगे, पिछड़े हुए होंगे। हम लोग की तरह एकदम, जैसे हम लोग भाई पार्टी वार्टी में पहुंच गए या कहीं भी ब्लेजर सूट सब पहन रखा है, तो इस टाइप की इनका कोई सिस्टम नहीं दिखेगा, बिल्कुल ही एकदम जो है कि लगेगा आर्थिक दृष्टिकोण से कितना वीक है, ठीक ना, वीक, ठीक। तो यही लिखा हुआ है, पिछड़े हुए होते हैं। अब अनुसूचित जनजातियों के अंतर्गत किसी भी जाति को, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स एसटी, एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब के अंतर्गत किसी भी जाति को शामिल करने के निम्नलिखित मानक निर्धारित किए गए हैं। अगर जैसे देखा करो बच्चों रिजर्वेशन मिलता है ना, ठीक है, ठीक है बच्चों, तो हम लोग बात कर रहे थे कि इनको रिजर्वेशन प्राप्त होता है, ठीक है, तो अब इनको रिजर्वेशन प्राप्त होता है तो अब हम लोग भी सोचें कि एसटी में शामिल हो जाएं, ठीक है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर शामिल होना चाह रहे हैं तो उसके लिए कुछ शर्तें हैं, वो शर्त अगर पूरी कर रहे हैं तब हम शामिल होंगे, और केवल हमारे होने से, उस अकेले मेरे शर्त को पूरा करने से मैं एसटी में शामिल नहीं हो जाऊंगा। एक बहुत बड़ा वर्ग अगर उस शर्त को पूरा कर रहा है, ठीक है, तो वो क्या होगा, उसका जो पूरा समुदाय होगा वो शामिल हो जाएगा एसटी में। भौगोलिक एकाकीपन, यानी भौगोलिक दृष्टिकोण से ये क्या होगा बच्चों, समाज से कटे हुए, ठीक है, समाज से कटे हुए होंगे। यानी कि क्या, हम लोग तो बड़े बड़े जो है आवास बना के चार मंजिला तीन मंजिला हम लोग रहते हैं, ठीक है, कार बाइक सब कुछ रख के, मगर इनके वहाँ ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। जंगल और पहाड़ का जो एरिया है, ठीक ना बच्चों, जंगल और पहाड़ का एरिया, ये इनका कह लो एक तरह से क्या है बच्चों, मुख्य स्थान, ठीक है, मुख्य स्थान। तो जंगल और पहाड़ बना के, जंगल और बना के नहीं सॉरी, जंगल और पहाड़ के एरिए में ये बच्चों क्या है, निवास करते हैं। इनकी विशेष संस्कृति होगी। तो जैसे आप मूवी वगैरह देखोगे तो देखा करो आदिवासियों का मूवी वगैरह आता है तो अजीब अजीब टाइप के सब कपड़े पहने रहते हैं, अजीब अजीब टाइप का उनका जो है कि वेशभूषा होगा, और बोलने की शैली भी हम लोग नहीं समझ पाते हैं, ठीक है। देखा करो पिक्चरों में, सीरियल्स में दिखाता है कि हम जैसे लोगों को ये सब पा जाते हैं तो पकड़ के बांध लेते हैं, ठीक ना, पकड़ के बांध लेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग इनसे क्या है, बिल्कुल अलग हैं। सामाजिक सामाजिक दृष्टिकोण से क्या होगा बच्चों, सामाजिक दृष्टिकोण से ये कैसे देखेंगे, ये पिछड़े होंगे, हमारी तुम्हारी तरह नहीं दिखेंगे, ठीक है। और तो और आदि मानव जो होते हैं, आदि मानव, ठीक है, आदि मानव, तो आदि मानव जैसे पहले रहते थे ना जंगलों में, ठीक है, उस तरह का कुछ इनके अंदर लक्षण भी दिखाई देगा, ठीक है, उस तरह का कुछ इनके अंदर लक्षण भी दिखाई देगा। और प्लस ये काफी संकोचित स्वभाव के होते हैं, ठीक ना, संकोची स्वभाव, ठीक है। संकोची स्वभाव मतलब ये कि जैसे हम लोग आज किसी के साथ भी अगर बैठा दो, ठीक है, या कहीं किसी डिपार्टमेंट में जाना हो, आपको जाना हो, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बहुत ही बिना झिझके, बिना शर्म हम लोग सीधे पहुंच जाते हैं और जो भी हम लोग की प्रॉब्लम्स होती है उसको बात करते हैं और बात करके उसको दूर कराते हैं। मगर इन लोगों को अगर कह दिया जाए, ठीक है, कि ये जाके ऐसे अपने प्रॉब्लम सॉल्व करा ले गवर्नमेंट से, नहीं, ये काफ़ी संकोची स्वभाव के होते हैं। तो ये इनकी बच्चों क्या है, ये पहचान है। अगर इन शर्तों को हम पूरा कर रहे हैं, ठीक है, तब क्या होगा, इन शर्तों को पूरा कर रहे हैं तब हमको अनुसूचित जनजाति इसमें शामिल किया जा सकता है, ठीक है, किया जा सकता है, ठीक।
तो अब अनुसूचित जनजाति में शामिल किया जा सकता है, तो हम बात करें बच्चों कि अनुसूचित जनजाति में शामिल कौन पदाधिकारी करता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा कि अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का अधिकार निम्नलिखित में किस पदाधिकारी के पास है, तो ऑप्शन आपको दिया राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश या फिर निर्वाचन आयोग। आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति, ठीक। एक बात। दूसरी बात, संविधान का क्या कोई अनुच्छेद है जिसमें इन अनुसूचित जनजातियों के बारे में बताया गया हो? ठीक है, तो अनुच्छेद है बच्चों। अनुच्छेद क्या है? तीन सौ बयालीस, थ्री फोर्टी टू। तो लिखा भी होगा भारत के संविधान में विशेष रूप से अनुच्छेद तीन सौ बयालीस में, ठीक ना, थ्री फोर्टी टू में इन्हें अनुसूचित जनजाति कहा गया है, ठीक है। तो, तो थ्री फोर्टी टू जो आर्टिकल है इसमें इनको क्या बोला गया है बच्चों? अनुसूचित जनजाति, ठीक है, अनुसूचित जनजाति। तो अब अनुसूचित जनजाति जो है इसका बच्चों देखो विशेष कोई परिभाषा संविधान में नहीं लिखी है। मैंने यहाँ पे अभी जो थोड़ी देर पहले बताया, ठीक है, लक्षण जो यहाँ पे बच्चों बताया, भौगोलिक एकाकीपन, विशिष्ट संस्कृति, सामाजिक पिछड़ापन, आदिम जाति के लक्षण और संकुचित स्वभाव, ये अगर है तो राष्ट्रपति को पावर है कि वो क्या करेगा, उस वर्ग को अनुसूचित जनजाति में शामिल कर देगा। परंतु क्या ये स्वभाव, ठीक है, किसी का हो तो उसे बना दिया जाए अनुसूचित जनजाति का, तो क्या ये स्वभाव या ये परिभाषा हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं लिखा हुआ है? नहीं बच्चों, ये परिभाषा कहीं भी लिखी नहीं है, ठीक है, ये परिभाषा कहीं भी लिखी हुई नहीं है। तो ये बात ध्यान में रखना है बच्चों, ठीक है। तो इसका बच्चों निकालना हो अगर स्क्रीनशॉट तो निकाल सकते हैं, मैं थोड़ा सा हट जाता हूँ, ठीक है। तो आगे देखें, आगे तो अब इनको अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का अधिकार किसके पास है बच्चों? तो अधिकार है राष्ट्रपति के पास। तो ये आर्टिकल जो है बच्चों ये आपको ध्यान में रखना है, राष्ट्रपति का पॉइंट ये भी ध्यान में रखना है। फिर भारत में लगभग अनुसूचित जनजातियों की संख्या कितनी है? सात सौ बीस, ठीक है बच्चों, सात सौ बीस मानी गई है। ये डेटा आपको याद नहीं करना है, ठीक ना, ये डेटा आपको याद नहीं करना है, ठीक है। ये डेटा ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक समझ रहे हो ना, ये डेटा ऊपर नीचे हो सकता है, मगर जो मैंने डेटा दिया है वो काफ़ी ऑथेंटिक दिया है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी जनजाति।
ठीक है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति में देखा जाए तो प्रथम स्थान पे कौन है? तो प्रथम स्थान पर है बच्चों भील, ठीक ना, भील। और द्वितीय स्थान पर कौन है? गोंड, ठीक है। तो तीसरा आपको संथाल, तीसरा संथाल, ये आपको ध्यान में नहीं रखना है, पहला और दूसरा याद रखना है। पहला जो है भील जनजाति, ये क्या है बच्चों? ये प्रथम स्थान पे है। और दूसरा मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में गोंड, ठीक है, ये क्या है? दूसरे स्थान पे। तो यहाँ हम लोगों ने बच्चों लिख रखा है भील द्वितीय स्थान पर और गोंड, भील प्रथम स्थान पर और गोंड जो है ये दूसरे स्थान पर, ठीक है। यहाँ से बच्चों ध्यान रखना, प्रथम स्थान पर भील ऐसे है, ठीक ना, प्रथम स्थान पर भील, द्वितीय स्थान पर, द्वितीय स्थान पर गोंड, ये यहाँ हो गया, द्वितीय स्थान पर गोंड, ठीक है, और तीसरे स्थान पर संथाल। तो तीसरा वाला बच्चों मत ध्यान रखना, केवल दो ध्यान में रखने हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश सर्वाधिक जनजाति वाला राज्य है, ठीक है, यानी कि अगर पूछा जाए हमारे वहाँ जो 28 राज्य हैं, इन राज्यों में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति के लोग कहाँ हैं, तो इसका बच्चों देखो आसान सा जवाब है कि वो क्षेत्र जो एक वृहद क्षेत्र हो प्लस जंगल और पहाड़ वहाँ पे भारी मात्रा में हो, जनसंख्या जो है वहाँ पे ज़्यादा हो। तो अब इस मामले में देखा जाए कि वन ज़्यादा, ठीक है, पहाड़ों पहाड़ जो हैं वो ज़्यादा और जनसंख्या भी ज़्यादा, ठीक है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से एमपी जो है, मध्य प्रदेश एमपी, वो आता है नंबर वन पे, ठीक है। तो जब भी बात आएगी कि वन सर्वाधिक भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं, तो सर्वाधिक वन बच्चों कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये मध्य प्रदेश सर्वाधिक जनजाति वाला राज्य है, ठीक। और न्यूनतम जनजाति जनसंख्या वाला राज्य कौन है बच्चों? गोवा, ठीक है, गोवा। और वहीं वहीं दूसरे स्थान पे कौन सा राज्य है? वहीं दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो यानी अगर बात करें कि किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे कम है, तो फर्स्ट नंबर पे कौन है बच्चों? गोवा। सेकंड नंबर पे है उत्तर प्रदेश, ठीक ना, उत्तर प्रदेश। ज्यादा कहाँ है? ज्यादा हो जाता है बच्चों मध्य प्रदेश में, ठीक। अब यहाँ बच्चों थोड़ा सा ध्यान रखना, सर्वाधिक प्रतिशत जनसंख्या वाला राज्य, ठीक है, सर्वाधिक प्रतिशत जनसंख्या वाला राज्य। अच्छा, यहाँ लिखा तो है बच्चों, मैं समझा दे रहा हूं, मगर इसको भी तो आप लोग इसको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, समझ रहे हो ना, इसको भी कोई याद करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यह काफी हायर बात हो गई, आपसे पूछने नहीं जा रहा है, ठीक है। तो मैं जितना बता रहा हूं उतना आप समझना, मैं इसको केवल समझा दे रहा हूं। सर्वाधिक प्रतिशत जनसंख्या वाला राज्य कौन है? मिजोरम है, जहां पर जहां पर जनजातियों की संख्या लगभग कितनी है? चौवालीस परसेंट, ठीक है, चौवालीस परसेंट, ठीक।
राज्य के पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रतिशत के दृष्टिकोण से, ठीक ना, प्रतिशत के दृष्टिकोण से कौन से राज्य की जनजाति संख्या सबसे ज्यादा है? तो मिजोरम की कितना है? चौवालीस परसेंट। मैंने क्या बोला? नहीं याद करना है। सर्वाधिक जनजाति जनजाति प्रतिशत जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश। अब देखो बच्चों क्या पूछा है, केंद्र शासित। अभी यहाँ क्या था, ये राज्य है, अब यहाँ क्या पूछ लिया है, केंद्र शासित, ठीक है। तो कौन सा हो गया बच्चों? लक्षद्वीप, जहां पर कुल जनजाति जनसंख्या, ठीक ना, कुल जनजाति जनसंख्या का लगभग चौरानवे परसेंट है। सोचो कितना ज्यादा, चौरानवे परसेंट। अब ये बात भी आपको क्या पढ़नी है, नहीं पढ़ना है बच्चों, ठीक। यहाँ देखो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये पढ़ना है, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़ तथा पांडिचेरी में जनजातियां नहीं पाई जाती हैं, ठीक है, जनजातियां नहीं पाई जाती। तो जहां मैंने बच्चों टिक कर रखा है, क्रॉस कर रखा है, इस वाले पॉइंट को आपको नहीं ध्यान में रखना। बात क्लियर? आपको स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। चलो अब हम भारत के कुछ प्रमुख जनजातियां हैं, इनको हम लोग देखते हैं, ठीक है। भील, भील शब्द की उत्पत्ति द्रविड़ शब्द बील से हुई है, ठीक है, नहीं नहीं पढ़ना है, ठीक है, नहीं पढ़ना है आपको। यह गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र में पाए जाते हैं, में पाए जाते हैं। मुख्य रूप से बच्चों इनका इनका निवास कहाँ है? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, ठीक ना, छत्तीसगढ़। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि भील सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, ठीक है। यह भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये आपको ध्यान में रखना है। यह भारत की क्या है? सबसे बड़ी जनजाति है। अब इन जनजातियों की विशेषता क्या है? भील जनजाति के लोग लोगों के रीति रिवाज राजपूतों की तरह होते हैं। इन्हें भारत का बहादुर धनुष पुरुष कहा जाता है, ये भी आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। भील जनजाति के लोग रीति रिवाज किस तरह के रखते हैं? राजपूतों की तरह रखते हैं, ठीक है। और ये भारत की सबसे बड़ी क्या है? जनजाति। यानी कि आपको क्या बस ध्यान रखना है, भील जनजाति का, भील जनजाति सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। और ये भारत की क्या है? सबसे बड़ी जनजाति है। और इनका रहन सहन कैसा है? वो बच्चों राजपूतों की तरह है, बस, ठीक है। भील में आपको इतना बात ध्यान में रखना है, ठीक। गोंड, अब इसकी विशेषता, भारत की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति, ये एक बात। अब यह मुख्य रूप से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश, इसमें भी बच्चों ध्यान रखना, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जो है यहाँ पे इनकी संख्या ज्यादा है, ठीक है।
ठीक। यह जनजाति भूत प्रेत और जादू टोना में काफी विश्वास रखते हैं, ठीक है। यहाँ पर विवाह के लिए लड़के द्वारा लड़कियों को भगाने की प्रथा प्रचलित है, ठीक है। लड़ <clears throat> यहाँ पर विवाह के लिए लड़कों द्वारा लड़कियों को भगाने की प्रथा प्रचलित है, ये बात भी आपको नहीं ध्यान रखना है, ये बात भी नहीं ध्यान रखना। बस सिंपल बात, गोंड भारत की दूसरी बड़ी क्या है, जनजाति है, और ये सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, ठीक है। यहाँ तक की बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक। संथाल, यह जनजाति झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल तथा मध्य प्रदेश। संथाल के लिए बच्चों ध्यान रखना, सबसे मुख्य जो है झारखंड, ठीक ना, झारखंड, ठीक। मध्य प्रदेश में भी ये फैले हुए हैं, असम में भी फैले हुए हैं, ठीक। यह भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति, ठीक है। यहाँ भी आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट सेकंड याद रखिए, ठीक है। और यहाँ के लोग कर्मा नामक त्यौहार मनाते हैं, बस इसको बच्चों ध्यान में रख लेना। ये पूछता है कि कौन सी जनजाति कर्मा नामक त्यौहार मनाती है, ठीक है, कर्मा नामक त्यौहार मनाती है, तो आप इसको बस ध्यान में रख लेना, ठीक है। तो ये आप इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलो नेक्स्ट देखते हैं, मुंडा, इस जनजाति का प्रमुख क्षेत्र झारखंड है, ठीक है, झारखंड। चलो ये याद रखना है, ठीक है, ये याद रखना है। और इसका सबसे मुख्य बात क्या है, इनका प्रमुख त्यौहार क्या है बच्चों, सरहुल, ठीक ना, सरहुल, सरहुल इनका प्रमुख त्यौहार है, ठीक है, सरहुल इनका प्रमुख त्यौहार है। और ये प्रकृति पूजक हैं, यानी ये प्रकृति की पूजा करते हैं, ठीक है। तो क्या बात ध्यान रखोगे मुंडा में, झारखंड में निवास, सरहुल नामक त्यौहार और प्रकृति की पूजा करते हैं, बात यहीं खत्म हो गई, ठीक है। बोडो, यह जनजाति मुख्य रूप से असम में, ठीक है, बोडोलैंड की यही जनजाति जो है अलग असम से अलग एक राज्य की मांग करता है, जिसको हम बोल, बच्चों क्या बोलते हैं, बोडोलैंड, ठीक है। बोडोलैंड राज्य की मांग आप गूगल करना, आपको इसके बारे में डिटेल मिलेगा, ठीक ना। तो बोडो जो है ये जनजाति है और एक अलग राज्य की मांग करती है, ये कहाँ है, असम में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। इन लोगों की भाषा क्या है, बोडो, ठीक ना, बोडो। बोडो भाषा को ब्रह्म ब्रह्मपुत्री भाषा भी कहते हैं, ठीक ना, ब्रह्मपुत्री भाषा भी कहते हैं। चलो नहीं याद करना है। यह लोग अलग बोडोलैंड राज्य की मांग कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ बात क्लियर है, ये मैंने पहले ही बता दिया। थारू, थारू, थारू जनजाति भारत में मुख्य रूप से उत्तराखंड में पाई जाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जब देखो बच्चों उत्तराखंड का, उत्तराखंड का सन 2000 में विभाजन नहीं हुआ था और उत्तर प्रदेश का जब भाग था, तब फिर था, <clears throat> थारू जनजाति ये कहाँ मानी जाती थी? उत्तर प्रदेश में। अब कहाँ है? उत्तराखंड में। अच्छा, अब दिमाग आप लगाओगे कि सर जो है कि उत्तर प्रदेश में था तो आज उत्तराखंड ही दिखा रहा है, उत्तर प्रदेश क्यों नहीं? बच्चों ध्यान रखना, इनका निवास स्थान क्या है, ठीक ना, इनका निवास स्थान जो है प्रकृति वाला क्षेत्र है। हम लोग के क्षेत्र में कहाँ बहुत बड़े जंगल हैं, समझ रहे हो ना, तो इनका जो पहाड़ और जंगल वाला जो एरिया होता है वो इनका निवास स्थान होता है। तो उत्तराखंड ऐसा ही स्थान है, ठीक है। तो विभाजन हुआ तो ये पूरा पूरा कहाँ चले गए, मतलब कहाँ ये आ गए? उत्तराखंड, मतलब आ गए मतलब उत्तराखंड में ही थे, मगर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का भाग था, ठीक है, सन 2000 में। तो उत्तराखंड में पाई जाती हैं। इनका उत्तर प्रदेश राज्य में भी निवास है, ठीक है, तो बहुत माइन्यूट, बहुत कम, ठीक है। यह अपने को सिसोदिया वंशी राजपूत से संबंधित मानते हैं, नहीं पढ़ना है इसको। थारू जनजाति हिंदू धर्म को मानती है, सही है, तथा हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाती है, ठीक है। अब बच्चों ध्यान रखना, बहुत से आ, किताबें आपको एक इंफॉर्मेशन गलत देंगी कि थारू जो है दीपावली को शोक का त्यौहार मनाते मनाते थे, अब नहीं मनाते हैं। यह पहले दीपावली को शोक का त्यौहार मनाते थे, तो ये बात याद रखनी है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। तो इतनी बात हो गई। अच्छा ठीक, भूटिया या भोटिया जनजाति, ठीक है। अब ये भूटिया या भोटिया ये कहाँ पाए जाते हैं बच्चों? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड तथा सिक्किम, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम। मेनली बात करें हिमाचल प्रदेश, ठीक है, पाया जाता है। यह जनजाति ऋतु प्रवास, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना है, ऋतु प्रवास के लिए प्रसिद्ध है। समझ में नहीं आ रहा होगा सर ऋतु प्रवास क्या है। ऋतु प्रवास का मतलब यह है कि जैसे जैसे मौसम चेंज होता है वैसे वैसे ही अपने स्थान भी क्या करते हैं बच्चों, बदलते रहते हैं। गर्मी का मौसम होगा, बेहद गर्मी का मौसम, तो ये कहाँ नजर आएंगे? बेहद गर्मी का मौसम होगा तो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का जो क्षेत्र है ये वहाँ नजर आएंगे, ठीक है। और थोड़ी जो है गर्मी डाउन होगी तो ये फिर कहाँ नजर आने लगेंगे? सिक्किम में। तो ये ऋतु के अनुसार क्या है, मौसम के अनुसार अपना स्थान बदलते रहते हैं, ठीक है। तो इस बात को भी आप नोट कर लीजिए, ठीक है, और इसको स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट नागा, ठीक है, नागा से ही क्लियर है बच्चों कि ये कहाँ की जनजाति है, नागालैंड, ठीक है, नागालैंड। तो असम, अरुणाचल और मणिपुर में भी इनका, ठीक है, निवास पाया जाता है, ठीक है, निवास पाया जाता है। अब यह नागा लोग काफी कुशल योद्धा होते हैं, ठीक है। आपको ये सब कोई बात याद नहीं करनी है, ठीक है, आपको बस केवल ध्यान रखना है नागा कहाँ पाए जाते हैं, नागा पाए जाते हैं बच्चों नागालैंड में, ठीक ना, बस, ठीक है।
मीना लिखा है बच्चों, मीना तो मीना नहीं है ये, ये टाइपिंग थोड़ा सा मिस्टेक है, मीणा, ठीक ना, मीणा। तो मीणा जनजाति ये कहाँ है? यह मुख्य रूप से राजस्थान में निवास करने वाली जनजाति है, ठीक ना, राजस्थान में, ठीक, ये बात आपको ध्यान रखना, राजस्थान में, ठीक। राजस्थान में आदिवासी जनसंख्या की दृष्टि से मीणा जनजाति का प्रथम स्थान है, यानी कि राजस्थान में जनजातियां और भी हैं, मगर उन जनजातियों में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या बच्चों किसकी है? मीणा की है, ठीक है। तो ये बात क्लियर, मीणा जनजाति का प्रथम स्थान है, यह बात ध्यान में रखोगे, ठीक है। मीना शब्द की उत्पत्ति मीन शब्द से होती है, जिसका अर्थ मछली होता है, ठीक है, मछली होता है। यह अपने को विष्णु भगवान के दसवें अवतार के रूप में मानते हैं, ठीक है। अगर पॉसिबल हो पाए तो संभावित है बच्चों ये बात पूछा जाए, ठीक है, अगर याद कर पाना तो ठीक, वरना इसको भी आप छोड़ सकते हो, कोई बहुत समस्या नहीं है मेरी तरफ से, इतना तो आप निश्चिंत रहो, जिसको मैंने मना किया है, ठीक है, उसके आने की पॉसिबिलिटी एकदम ना के बराबर है, 99% तो मान के चलो नहीं ही आएगा, समझ लो ना। हाँ, एक परसेंट में तो दुनिया का कोई टीचर गारंटी नहीं ले सकता, विशेष रूप से जीएस में, समझ लो ना, जीएस में ये गारंटी कोई नहीं ले सकता कि मैंने जो बता दिया है इसके बाहर कुछ नहीं पूछेगा, ऐसा कोई नहीं कह सकता है, ठीक है। टोडा, अब टोडा जनजाति बच्चों क्या नीलगिरी पहाड़ी में निवास करते हैं ये सब, कहाँ है? हाँ ठीक, तमिलनाडु, तमिलनाडु नीलगिरी पहाड़ी, ठीक है, नीलगिरी पहाड़ी, ये ध्यान रखना, किस राज्य में? तमिलनाडु में। और कौन सी पर्वतमाला? नीलगिरी पर्वतमाला, ठीक ना, नीलगिरी पर्वतमाला निवास करने वाली पशुपालक जनजाति है, नहीं याद करना है पशुपालक। टोडा समूह में निवास करना पसंद करते हैं कन्या वध प्रथा के कारण। हाँ बच्चों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कन्या वध प्रथा के कारण, कन्या वध प्रथा के कारण टोडा जनजाति में बहुपति विवाह, ठीक ना, बहुपति विवाह की प्रथा पाई जाती है। अब बहुपति विवाह क्या है? तो बहुपति विवाह का मतलब होता है बच्चों कि एक पत्नियों के, ठीक है, कई पति। जैसे देखिए हम लोग महाभारत में पांचाली को देखा, ठीक ना, पांच पांडव जो हैं द्रौपदी के पति, ठीक है, तो ये चीज तो कन्या वध है। अब कन्याओं का वध अगर हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पे महिलाओं का, स्त्रियों का, बच्चों का, ये बच्चियों का परसेंटेज क्या होगा, डाउन होगा। अब डाउन होगा तो इनका परसेंटेज डाउन हो रहा है तो पुरुषों का परसेंटेज क्या होगा, लड़कों का ज़्यादा होगा, ठीक है। तो अब लड़के अगर ज़्यादा हैं, कन्याएं कम हैं, तो विवाह के लिए लड़कियां कहाँ से मिलेंगी, ठीक है, विवाह के लिए लड़कियां कहाँ से मिलेंगी, इसीलिए इनको, इनके वहाँ पे बहुपति प्रथा पाई जाती है, ठीक है बच्चों, बहुपति प्रथा पाई जाती है। तो ये इतनी बात आपको बच्चों ध्यान में रखनी थी, इसका भी स्क्रीनशॉट निकालना हो निकाल लो।
इतनी बात आपको बच्चों ध्यान में रखनी थी, ठीक है। तो दो चैप्टर मैंने कवर किया। अब बच्चों अब देखो ऐसे समझना, ठीक है, ऐसे आप चीज़ों को समझना। आप देखो अगर मैं इन चीज़ों को खुद लिखवाया होता, ठीक है, हाथ से, तो आप देखते उसको फॉरवर्ड करते जाते, ठीक है, भगाते जाते, बोर होते कि सर लिख रहे हैं, अभी थोड़ा सा लिख लेंगे, जहाँ ख़त्म करेंगे वहाँ देखूँगा, ठीक है। और जो मैं खुद लिखता हूँ हाथ ऊपर करके, समझ रहे हो ना, तो लगातार लिखना इतना लंबा, समझ रहे हो बच्चों, तो थोड़ा सा होता है दिक्कत। तो दिक्कत वाला मैटर यहाँ पे क्या है, कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा, बस है क्या कि सुविधाएँ अगर हैं तो उन सुविधाओं का हम लोग यूज करें। जहाँ पे लगेगा कि बहुत ज़्यादा डेटा ही है, कोई विशेष कॉन्सेप्ट नहीं है, तो उसको मैं बच्चों पीपीटी के माध्यम से ही पढ़ाऊँगा, समझ रहे हो ना। और जहाँ पे कॉन्सेप्ट होगा तो और डेटा बहुत ज़्यादा नहीं है वहाँ पे, तो उस चैप्टर को मैं क्या करूँगा, उस चैप्टर को बच्चों मैं पढ़ाऊँगा किस माध्यम से, ठीक है, लिख के पढ़ाऊँगा, पीपीटी के माध्यम से नहीं पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो <clears throat> आज की क्लास बच्चों यहीं पे हम लोग की कंप्लीट होती है और फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलते हैं, ठीक है। तो आज दो चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा, Geography खत्म होने का कगार पे है, एक आध चैप्टर और बचे हैं उसको भी हम लोग देख लेंगे और Geography खत्म करके हम लोग हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे, ठीक है बच्चों। तो कोई भी आपको प्रॉब्लम, कोई भी कंप्लेन, कंप्लेन क्या, कोई भी आपका इंक्वायरी हो, ठीक है, तो आप कमेंट में हमसे बोल सकते हैं, ठीक है।